नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shak Samvat 1945, Vikram Samvat 2080 आज फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि और दिन शुक्रवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 22 मार्च सन 2024। आज सूर्योदय सुबह छह बजकर बाईस मिनट पर होगा तो वहीं सूर्यास्त शाम छह बजकर तैंतीस मिनट पर होगा। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट में फिर हुई सामाजिक आर्थिक मानदंड केस पर सुनवाई, बताएंगे पूरी अपडेट। हरियाणा में चार लोकसभा सीटों पर इन प्रत्याशियों को उतारेगी भाजपा, बताएंगे इन सीटों के क्या हो सकते हैं राजनीतिक समीकरण। शिक्षा विभाग की नई पहल, छात्र संख्या बढ़ी तो सम्मानित होंगे स्कूल, तीन स्लैब निर्धारित किए, ड्रॉप आउट रेट बढ़ा तो होगी कार्रवाई। एनपीएस मेंबर्स के लिए बड़ी खबर, एक अप्रैल से बदल जाएगा अकाउंट में लॉगिन करने का तरीका। लोकसभा चुनाव के चलते स्थगित हुई यूपीएससी परीक्षा, अब इस डेट को होगा एग्जाम, बताएंगे पूरी अपडेट। दिल्ली शराब नीति केस में केजरीवाल गिरफ्तार, ईडी का एक्शन, अरेस्ट होने वाले पहले सिटिंग सीएम, इस केस में मनीष सिसोदिया, संजय सिंह भी जेल में हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा में नौकरी का मौका, वॉचमैन व माली के पदों पर निकली वैकेंसी, इंटरव्यू के आधार पर होगा सिलेक्शन। पंचकुला में प्राथमिक शिक्षकों का प्रदर्शन, आवंटित स्कूलों में कार्यभार ग्रहण कराने की रखी मांग, निदेशक मौलिक शिक्षा से मुलाकात। दावा, अमेरिका की तरह भारत भी जारी करेगा डेमोक्रेटिक इंडेक्स, मोदी सरकार की तैयारियां शुरू, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं ने भारत के लोकतंत्र में खामी बताई थी। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में एफडी पर अब ज्यादा ब्याज मिलेगा, बैंक ने फिक्स्ड डिपॉजिट की ब्याज दरों में किया बदलाव, अब साढ़े आठ परसेंट तक सालाना रिटर्न मिलने की संभावना। ऋतुराज गायकवाड़ बने सीएसके के कप्तान, एमएस धोनी ने कमान छोड़ी, आरसीबी से आज पहला मैच खेलेगी टीम। गोल्ड सिल्वर अपडेट, सोना पहली बार सड़सठ हजार पर पहुंचा, इस महीने अब तक चार हजार रुपये से ज्यादा महंगा हुआ। चांदी में भी शानदार तेजी रही, बताएंगे पूरी अपडेट। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा के अधिकतम जिलों में इस समय मौसम साफ चल रहा है। सुबह से ही धूप निकलने के साथ शाम तक स्थिति एक जैसी ही नजर आ रही है। वहीं अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस या उससे अधिक भी कई जिलों में दर्ज किया जा रहा है। आने वाले दिनों के लिए मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जारी कर दिया है। मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि हरियाणा में 25 मार्च तक मौसम परिवर्तनशील बने रहने की संभावना है। उसके बाद बीच बीच में आंशिक बादलवाई होगी। वहीं 24 मार्च को अधिकतर क्षेत्रों में बूंदाबांदी की संभावना भी जताई गई है। रात्रि तापमान में बढ़ोतरी हो सकती है। इस दौरान पूरे दिन बीच बीच में हवाएं भी चलती रहेंगी। फिलहाल बरसात नहीं होगी। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बरसात की संभावना नहीं जताई है। ऐसे में किसानों के लिए यह राहत भरी खबर है। मौजूदा समय में सरसों की कटाई शुरू हो चुकी है। आने वाले दिनों में गेहूं की कटाई आरंभ होने जा रही है। ऐसे में बारिश ना ही हो तो ये अच्छा रहेगा। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा जूनियर एग्जीक्यूटिव के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। आपको बता दें कि यह भर्तियां स्थायी आधार पर की जाएंगी। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक है वह आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन माध्यम से अपने आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन करने की आरंभ तिथि 2 अप्रैल 2024 होगी। आवेदन करने की आखिरी तारीख 1 मई 2024 तय की गई है। इन पदों के लिए उम्मीदवार संबंधित क्षेत्र में बीटेक डिग्री धारक होने चाहिए। न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और अधिकतम आयु सत्ताईस वर्ष तय की गई है। उम्मीदवारों से विनम्र निवेदन है कि भर्ती के लिए आवेदन करने से पहले आधिकारिक विज्ञापन अवश्य देख लें।
पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट में सामाजिक आर्थिक मानदंड के पांच अंकों को लेकर सुनवाई हुई। कोर्ट में इस केस पर काफी देर तक बहस भी चली। बता दें कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी एचएसएससी की तरफ से दी जाने वाली ग्रुप सी, ग्रुप डी और टीजीटी की भर्ती सामाजिक आर्थिक मानदंड के कारण अटकी हुई है। इससे पहले उन्नीस मार्च को भी इस पर सुनवाई की गई थी। उस दिन अगली डेट यानी इक्कीस मार्च तय की गई। ऐसे में इक्कीस मार्च को इस मामले को लेकर कोर्ट में फिर से सुनवाई हुई, पर फिर से युवाओं को निराशा हाथ लगी है। इस पर कोई भी अंतिम फैसला अभी तक नहीं हो पाया और फिर से अगली तारीख मिल गई है। लगातार अगली तारीख मिलने के कारण युवा मानसिक तौर पर परेशान दिखाई दे रहे हैं। प्रत्येक उम्मीदवार चाहता है कि इस बारे में कोई न कोई फाइनल फैसला लिया जाए ताकि भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ सके। अब इस मामले में तेईस अप्रैल को सुनवाई फिर से होगी। वहीं पच्चीस जुलाई तक टीजीटी का फैसला भी रिजर्व रख लिया गया है। बता दें कि टीजीटी अभ्यर्थी लगातार हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के सामने धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और रिजल्ट की मांग कर रहे हैं। हरियाणा की छह लोकसभा सीटों पर बीजेपी सबसे पहले उम्मीदवारों की घोषणा की थी, मगर अब तक चार लोकसभा सीटों के लिए उम्मीदवारों के नाम तय करने में पेच फंस गया है। दरअसल इन सीटों पर जाट, सिख, वैश्य और बीसीए उम्मीदवारों को टिकट देने को लेकर समझौता करना पार्टी के लिए बड़ी चुनौती साबित हो रही है। बीजेपी इन चारों सीटों पर ही जातीय समीकरणों को संतुलित नहीं कर पा रही है। बीजेपी की नजर कांग्रेस की ओर से घोषित किए जाने वाले टिकटों पर भी है, ताकि उनके मुताबिक बाकी चार सीटों यानी कुरुक्षेत्र, हिसार, रोहतक और सोनीपत लोकसभा सीटों के लिए उम्मीदवारों के नाम घोषित किए जा सकें। बीजेपी की केंद्रीय चुनाव समिति की अगली बैठक आज यानी 22 मार्च को होने की संभावना है, जिसमें हरियाणा की बाकी चार सीटों के लिए संभावित उम्मीदवारों के नामों पर चर्चा होने की संभावना है। रोहतक में मौजूदा सांसद डॉक्टर अरविंद शर्मा यानी ब्राह्मण का टिकट लगभग तय है। बीजेपी यहां से फिल्म अभिनेता रणदीप हुड्डा को चुनाव मैदान में लड़ाना चाहती थी, लेकिन खबर है कि रणदीप हुड्डा ने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। वहीं कुरुक्षेत्र में बीजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष वेदपाल एडवोकेट टिकट के प्रबल दावेदारों में शामिल है। बीजेपी यहाँ से पूर्व सांसद नवीन जिंदल या उनकी पत्नी सालू जिंदल को चुनाव लड़ाना चाहती थी, लेकिन जिंदल परिवार ने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। वैश्यों में करनाल की मेयर रेणुबाला गुप्ता के नाम पर भी टिकट के लिए विचार किया जा रहा है। सोनीपत में पूर्व मंत्री कविता जैन, वैश्य पहलवान योगेश्वर दत्त ब्राह्मण और विधायक मोहन बड़ौली ब्राह्मण के नाम पर प्रबल दावेदारों में है। अगर बीजेपी ने रोहतक में ब्राह्मण को टिकट दिया तो सोनीपत में वैश्य के तौर पर कविता जैन की दावेदारी सबसे मजबूत है। हिसार में टिकट को लेकर जाट और गैर जाट के बीच पेश फंसा हुआ है। प्रबल दावेदार में विधानसभा उपाध्यक्ष रणबीर गंगवा, कैप्टन अभिमन्यु और पूर्व सांसद कुलदीप बिश्नोई के नाम शामिल है। यहाँ तीनों ही प्रत्याशी मजबूत हैं। मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार वीरवार को सीएम Nayab Saini अंबाला के नारायणगढ़ स्थित अपने गांव मिर्जापुर माजरा पहुंचे। यहां ढोल बजाकर उनका स्वागत किया गया। इस दौरान उन्होंने मां के पैर छूकर आशीर्वाद लिया। इससे पहले विज की नाराजगी के संबंध में पूछे गए सवाल पर मुख्यमंत्री Nayab Saini ने कहा कि वे हमारे वरिष्ठ और सम्मानित नेता हैं। उनका आशीर्वाद पहले भी था और अब भी है, कोई नाराज नहीं है। मैं जल्द ही उनसे मिलने खुद जाऊंगा और चाय पीकर आऊंगा। इस संबंध में जब अनिल विज से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री कई बार कह चुके हैं, वो जब भी आए उनके लिए चाय तैयार है। सीएम Nayab Saini जब अपने गाँव मिर्जापुर माजरा पहुंचे तो यहां उनके काफिले के साथ राज्य मंत्री असीम गोयल, मंत्री सुभाष सुधा, सुमन सैनी, अंबाला से लोकसभा प्रत्याशी बंतो कटारिया व भारी संख्या में समर्थक उपस्थित रहे।
प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने दिल्ली शराब नीति केस में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया है। ईडी की टीम गुरुवार शाम सात बजे केजरीवाल के घर दसवां समन और सर्च वारंट लेकर पहुंची थी। जांच एजेंसी ने दो घंटे तक पूछताछ के बाद रात नौ बजे कार्रवाई की। इस मामले में पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया तेरह महीने और आप नेता संजय सिंह छह महीने से जेल में है। इधर केजरीवाल की लीगल टीम ने सुप्रीम कोर्ट में अपील कर फौरन सुनवाई की मांग की है। केजरीवाल गिरफ्तार होने वाले पहले सिटिंग सीएम है। इससे पहले झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन को ईडी ने गिरफ्तार किया था। सोरेन ने ईडी की हिरासत में राजभवन जाकर इस्तीफा दिया था। इससे पहले गुरुवार को दोपहर ढाई बजे हाईकोर्ट ने दिल्ली सीएम की गिरफ्तारी पर रोक लगाने वाली याचिका खारिज कर दी थी। केजरीवाल ने कोर्ट से ये भी भरोसा मांगा था कि अगर वे पूछताछ के लिए ईडी जाते हैं तो उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जाए। कोर्ट ने साफ किया कि केजरीवाल को ईडी के सामने पेश होना होगा, उनकी गिरफ्तारी पर रोक नहीं है। बता दें कि शराब केस में केजरीवाल को इस साल 27 फरवरी, 26 फरवरी, 22 फरवरी, 2 फरवरी, 17 जनवरी, 3 जनवरी और 2023 में 21 दिसंबर और 2 नवंबर को समन भेजा गया था। हालांकि वे एक बार भी पूछताछ के लिए नहीं गए। अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद हरियाणा से भी इंडिया गठबंधन के नेताओं ने भाजपा पर हमला बोला है। नेताओं ने केंद्र सरकार को निशाने पर लिया है। इंडिया गठबंधन की ओर से आम आदमी पार्टी के कुरुक्षेत्र से लोकसभा उम्मीदवार सुशील गुप्ता ने एक्स पर लिखा कि यह दौर भाजपा द्वारा बनाया गया अघोषित आपातकाल है। उन्होंने लिखा कि भाजपा इंडिया गठबंधन से घबरा गई है, अरविंद केजरीवाल को रोकने की साजिश रच रही है। हाल ही में कांग्रेस में शामिल हुए ब्रजेंद्र सिंह ने लिखा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी न केवल असंवैधानिक है बल्कि राजनीतिक हताशा का स्पष्ट संकेत है। कांग्रेस सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि सरकारी एजेंसियों का दुरुपयोग करके देश के सभी विपक्षी नेताओं को निशाना बनाने की भारतीय जनता पार्टी सरकार की कार्यशैली नई नहीं है। देश में इस समय विपक्ष में ऐसी कोई भी पार्टी नहीं बची है। विपक्ष में ऐसा कोई कद्दावर नेता नहीं बचा है जो भाजपा सरकार के निशाने पर न हो। मैं इस कार्रवाई को उसी संदर्भ में देखता हूं। मैं इसे दुर्भाग्यपूर्ण मानता हूं। अभय सिंह चौटाला ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि जनता द्वारा चुने गए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को ईडी के दम पर ठीक चुनाव से पहले गिरफ्तार किया जाता है। विपक्षी आवाजों को कुचलने के लिए ईडी और सीबीआई का इस्तेमाल किया जा रहा है। वहीं हरियाणा कांग्रेस ने पोस्ट की है और लिखा है कि इंडिया गठबंधन न तोड़ने पर झारखंड के मुख्यमंत्री को गिरफ्तार किया, दिल्ली के मुख्यमंत्री को गिरफ्तार किया, कांग्रेस पार्टी के बैंक खाते फ्रीज कर दिए। तानाशाह इतना डरा क्यों हुआ है? अगर 400 पार है तो ये घबराहट क्यों? रोहतक लोकसभा सीट के बारे में कांग्रेस राज्यसभा सदस्य दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि दुष्यंत चौटाला के बयान से एक बात साफ है कि बीजेपी ने जेजेपी के लिए रोहतक सीट छोड़ी थी और रोहतक सीट का नाम सुनते ही जेजेपी ने गठबंधन छोड़ दिया। जहां तक हमारा सवाल है तो हम रोहतक की जनता का आशीर्वाद नहीं छोड़ेंगे। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि कांग्रेस के अकाउंट बंद कर दिए गए हैं। वहीं चुनावी बॉन्ड पर कहा कि जिस पर ईडी की कार्रवाई हुई है उसी को चंदा देना पड़ा। यहां तक कि वैक्सीन बनाने वालों को वैक्सीन की अप्रूवल से पहले भी चंदा देना पड़ा। बता दें कि प्रदेश की सबसे हॉट सीट रोहतक पर हुड्डा कांग्रेस का दबदबा रहा है। दो बार हुड्डा के पिता स्वतंत्रता सेनानी स्वर्गीय रणबीर सिंह हुड्डा, चार बार खुद भूपेंद्र सिंह हुड्डा व तीन बार उनके बेटे दीपेंद्र हुड्डा रोहतक से सांसद बन चुके हैं। बीस साल बाद साल उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद 2019 में भाजपा के अरविंद शर्मा ने हुड्डा कांग्रेस के विजय रथ को रोका और भाजपा को रोहतक सीट से इतिहास की पहली जीत दिलवाई। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा व उनके बेटे दीपेंद्र हुड्डा को आज भी रोहतक सीट गंवाने का पछतावा है।
नए शैक्षणिक सत्र को लेकर विद्यालय शिक्षा निदेशालय द्वारा पत्र जारी करते हुए विद्यार्थियों की संख्या बढ़ाने पर जोर दिया गया है। निदेशालय ने विद्यार्थियों की संख्या को बढ़ाने को प्रोत्साहित करने के लिए सम्मानित करने का निर्णय लिया है। इसके तहत नई योजना तैयार की गई है। नई योजना के अनुसार जिन विद्यालयों में विद्यार्थियों की संख्या बढ़ेगी उन्हें सम्मानित किया जाएगा। हालांकि तीन अलग अलग स्लैब तैयार की गई है, जिसके तहत प्रशंसा पत्र दिए जाएंगे। इसके अलावा जिस विद्यालय में ड्रॉप आउट रेट बढ़ेगा उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई भी की जाएगी। नई शिक्षा नीति के तहत अब राजकीय विद्यालयों में शैक्षणिक सत्र दो हजार चौबीस पच्चीस के लिए दाखिला प्रक्रिया शुरू करने के लिए प्रवेश उत्सव कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। शहीदी दिवस से लेकर वैसाखी तक चलने वाले प्रवेश उत्सव में दाखिले के लिए बेहतर प्रयास करने वाले विद्यालयों, अध्यापकों, एसएमसी व पंचायतों को प्रशंसा पत्र दिए जाएंगे। विद्यालयों को स्वर्ण, रजत व कांस्य प्रशंसा पत्र से सम्मानित किया जाएगा। उत्तर भारत में गुलाबी सुंडी के बढ़ते प्रकोप को रोकने के लिए हरियाणा, पंजाब और राजस्थान के वैज्ञानिकों ने मंथन किया, जिसमें किसानों को गुलाबी सुंडी से राहत दिलवाने के लिए वैज्ञानिकों को सामूहिक रूप से एकजुटता के साथ काम करने का आह्वान किया गया। इससे किसानों को होने वाले आर्थिक नुकसान से बचाने के लिए ठोस रूप से सामूहिक एकजुटता दिखाने की जरूरत है। कुलपति ने कहा कि पिछले वर्ष गुलाबी सुंडी का प्रकोप ज्यादा रहा था, जिसके नियंत्रण के लिए अंधाधुंध कीटनाशकों का प्रयोग किया गया, जो कि चिंता का विषय है। इस कीट के नियंत्रण के लिए जैविक कीटनाशक व अन्य कीट प्रबंधन के उपायों को खोजना होगा तथा हितधारकों के साथ मिलकर सामूहिक प्रयास करने होंगे, तभी किसान को बचाया जा सकता है। साथ ही किसानों के लिए भी एडवाइजरी जारी की गई है और बताया कि किसान नरमे की बनछंटियों को खेत में न रखे, यदि रखी हुई है तो बिजाई से पहले इन्हें अच्छे ढंग से झाड़कर किसी दूसरे स्थान पर रख दें और इनके अधखिले टिंडों एवं सूखे कचरे को नष्ट कर दें ताकि इन बनछंटियों से निकलने वाली गुलाबी सुंडियों को रोका जा सके। सेमिनार में हरियाणा, पंजाब और राजस्थान के कृषि वैज्ञानिकों के अलावा कपास उत्पादक दस जिलों के किसान प्रतिनिधि भी शामिल हुए। नरमा की बिजाई विश्वविद्यालय द्वारा अनुमोदित बीटी संकर किस्मों की पंद्रह मई तक पूरी करें एवं कीटनाशकों एवं फफूंदीनाशकों को मिलाकर छिड़काव न करें। हरियाणा के ग्यारहवें मुख्यमंत्री Nayab Saini के मंत्रिमंडल विस्तार के बाद अब उनके मंत्री पोर्टफोलियो के लिए दिल्ली तक लॉबिंग करने में जुट गए हैं। कैबिनेट मंत्रियों के साथ ही पहली बार सूबा सरकार में बनाए गए सात राज्य मंत्री यानी स्वतंत्र प्रभार भी पूर्व डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला और पूर्व गृह मंत्री अनिल विज के महत्वपूर्ण महकमों पर नजर गड़ाए हुए हैं। हालांकि इस बार यह तय है कि सीएम सैनी बड़े महकमों को अपने पास ही रखेंगे। चर्चा है कि अनिल विज के गृह मंत्रालय के साथ ही दुष्यंत चौटाला के एक्साइज की जिम्मेदारी भी वह खुद ही देखेंगे, लेकिन इस बार वित्त की जिम्मेदारी डॉक्टर कमल गुप्ता को मिलने की संभावना है। वहीं दूसरे नंबर पर कंवरपाल गुर्जर आते हैं, जिनके पास पूर्व सरकार में वन विभाग था, साथ ही शिक्षा में भी जिम्मेदारी देख रहे थे। इस बार भी ये दोनों महकमे इन्हीं के पास रहने वाले हैं। नायब की कैबिनेट में कंवरपाल गुर्जर के बाद मूलचंद शर्मा आते हैं। वह मनोहर सरकार में परिवहन विभाग के साथ माइनिंग की जिम्मेदारी देख रहे थे, लेकिन इस बार दुष्यंत चौटाला के लोक निर्माण विभाग की जिम्मेदारी लेने के इच्छुक हैं। इस बार तीसरे नंबर पर कैबिनेट मंत्री रणजीत चौटाला रखे गए हैं। पूर्व की सरकार में वह जेल और ऊर्जा मंत्री थे। इस बार भी ये दोनों महकमे उन्हीं को देने की तैयारी है। वहीं कैबिनेट मंत्री जेपी दलाल के पास सभी पुराने महकमे रहने की चर्चा है। हरियाणा के सौ करोड़ के घोटाले के बाद डॉक्टर बनवारी लाल से सहकारिता विभाग वापस लेने की तैयारी है। इसके बदले में उन्हें कोई दूसरा विभाग दिया जाएगा। वहीं डॉक्टर कमल गुप्ता को इस बार फाइनेंस मिनिस्ट्री देने की चर्चा है। खट्टर सरकार में उनके पास शहरी एवं स्थानीय निकाय विभाग की जिम्मेदारी थी। वहीं राज्य मंत्री बने डॉक्टर अभय सिंह यादव को शिक्षा विभाग की जिम्मेदारी दी जा सकती है।
नेशनल पेंशन योजना यानी एनपीएस से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है। एक अप्रैल से एनपीएस अकाउंट में लॉगिन करने की प्रक्रिया में बदलाव होने जा रहा है। इस बदलाव के बाद एनपीएस मेंबर्स को लॉगिन करने के लिए टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन करना होगा। लॉगिन करने के लिए उन्हें आधार सत्यापन के बाद मोबाइल ओटीपी के जरिए लॉगिन करना होगा। गौरतलब है कि पिछले दिनों पेंशन फंड नियामक और विकास प्राधिकरण यानी पीएफआरडीए ने एनपीएस अकाउंट में लॉगिन करने के लिए टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को अनिवार्य किया था। उनका कहना था कि इससे एनपीएस मेंबर्स अपने अकाउंट को पहले से ज्यादा सिक्योर कर पाएंगे। एनपीएस अकाउंट को अभी सेंट्रल रिकॉर्ड कीपिंग एजेंसी यानी कि सीआरए ऑपरेट करती आ रही है। पीएफआरडीए स्पष्ट कर चुका है कि एनपीएस मेंबर्स के लॉगिन आईडी को आधार से लिंक किया जाएगा। ऐसे में मेंबर्स को अकाउंट लॉगिन करने के लिए ओटीपी दर्ज करना होगा। ध्यान रहे कि एक भी स्टेप कंप्लीट नहीं हुआ तो अकाउंट लॉगिन नहीं होगा। बैंक में नौकरी की तलाश कर रहे उम्मीदवारों के लिए सुनहरा अवसर है। बैंक ऑफ बड़ौदा यानी बीओबी ने उत्तराखंड में एफएलसी काउंसलर और वॉचमैन व मालिक के पदों के लिए वैकेंसी निकाली है। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन करने के लिए योग्य हैं वे बैंक ऑफ बड़ौदा की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया आरंभ हो चुकी है। उम्मीदवार अठारह अप्रैल या उससे पहले अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीदवारों का चयन इंटरव्यू के जरिए होगा। एफएलसी काउंसलर के लिए उम्मीदवार की आयु चौसठ वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो वहीं चौकीदार व मालिक के लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु बाईस वर्ष और अधिकतम आयु चालीस वर्ष तय की गई है। एक अन्य खबर पर नजर डालें तो बता दें कि लोकसभा चुनाव 2024 के चलते संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी ने सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा यानी सीएससी प्रीलिम्स को स्थगित करने का फैसला ले लिया है। बता दें कि परीक्षाएं 26 मई से शुरू होने वाली थी। संघ लोक सेवा आयोग ने नोटिस में बताया है कि अब यह परीक्षा 26 मई को आयोजित न होकर 16 जून 2024 को संपन्न करवाई जाएगी। एग्जाम के लिए उम्मीदवारों के एडमिट कार्ड परीक्षा से कुछ दिन पहले ऑनलाइन माध्यम से जारी किए जाएंगे। बता दें कि इस एग्जाम के लिए आवेदन प्रक्रिया चौदह फरवरी से शुरू होकर छह मार्च दो तक पूर्ण की गई थी। मोदी सरकार अपना खुद का डेमोक्रेसी रेटिंग इंडेक्स निकालने की तैयारी में है। कतर के मीडिया अल जजीरा ने अपनी रिपोर्ट में यह दावा किया है। दरअसल पिछले कुछ सालों में लोकतंत्र को लेकर भारत की रैंकिंग में लगातार गिरावट देखने को मिली है। 2021 में अमेरिका की फ्रीडम हाउस संस्था की रेटिंग में भारत को पूरी तरह से लोकतांत्रिक देशों की कैटेगरी से हटाकर आंशिक लोकतंत्र वाले देशों की कैटेगरी में रखा गया था। वहीं वैरायटी ऑफ डेमोक्रेसी यानी वीडीईएम रिसर्च इंस्टीट्यूट ने कुछ दिन पहले ही डेमोक्रेसी रैंकिंग जारी की थी। इसमें भारत को एक सौ उन्यासी देशों में एक सौ चारवें स्थान पर रखा गया था। साथ ही ब्रिटिश अखबार द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट में भारत के लोकतंत्र में खामियां बताई गई थी। एक सौ सड़सठ देशों की इस लिस्ट में भारत को सात दशमलव एक आठ स्कोर के साथ इकतालीसवीं रैंकिंग मिली थी। इस दौरान रैंकिंग गिरने के लिए सीएए, एनआरसी और आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाने जैसे मुद्दों को कारण बताया गया था। भारत लगातार इन अंतर्राष्ट्रीय रैंकिंग का विरोध करता आया है। हालांकि रिपोर्ट के मुताबिक इन बयानों के बावजूद भारत सरकार रेटिंग्स को लेकर परेशान दिखाई दे रही है।
भारतीय शेयर बाजार में तेजी देखने को मिली है। सेंसेक्स पाँच सौ उनतालीस अंक की तेजी के साथ बहत्तर हजार छह सौ इकतालीस के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी में भी एक सौ बहत्तर अंकों की बढ़त देखने को मिली और ये बाईस हजार ग्यारह के स्तर पर क्लोज हुआ। सेंसेक्स के तीस शेयरों में से छब्बीस में तेजी और चार में गिरावट देखने को मिली है। वहीं दस ग्राम सोना बारह सौ उन्यासी रुपए बढ़कर छियासठ हजार नौ सौ अड़सठ रुपए पर अपने ऑल टाइम हाई स्कोर पर पहुंच गया है। वहीं चांदी में भी शानदार तेजी रही और ये पंद्रह सौ बासठ रुपए महंगी होकर पिचहत्तर हजार चार सौ अड़तालीस रुपए प्रति किलोग्राम स्तर पर पहुंच गई है। वहीं एक डॉलर का रेट तिरासी रुपए बाईस पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।